गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज की हमारी happinessclass में आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी अपने परिवार के साथ स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं और खुश होकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। मैं रेखा सिंह आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक और नई हैप्पीनेस की कहानी और आज की हमारी हैप्पीनेस कहानी का नाम है शिक्षा क्यों। प्यारे बच्चों, आप सभी शिक्षा प्राप्त करने के लिए स्कूल जाते हैं और आपके माता-पिता आपको स्कूल भेजते हैं शिक्षा प्राप्त करने के लिए। आप कितने भाग्यशाली हैं, लेकिन कितने सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो स्कूल नहीं जा पाते, किसी भी कारण से वो शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते। आपने अपने आसपास ऐसे बच्चों को ज़रूर देखा होगा। हो सकता है फुटपाथ पर आपने किसी बच्चे को देखा हो जो बहुत ही कम उम्र का है और कोई काम कर रहा हो, या फिर आपने अपने आस पड़ोस में कोई ऐसा बच्चा देखा हो जो छोटी उम्र में काम पर चला जाता है, पढ़ नहीं पाता है या उसके माता-पिता पढ़ा नहीं पाते हैं। तो ऐसे बच्चे शिक्षा से वंचित रह जाते हैं, जो कि उनका अधिकार है लेकिन उनको नहीं मिल पाता है। जी हाँ प्यारे बच्चों, शिक्षा का अधिकार हर बच्चे का अधिकार है। हम उसको उसके अधिकार से वंचित नहीं कर सकते हैं। माता-पिता भी बच्चों को उनके शिक्षा के अधिकार से वंचित नहीं कर सकते हैं। हम सभी जानते हैं भारतीय संविधान में हमें कुछ अधिकार दिए गए हैं, कुछ मौलिक अधिकार सभी नागरिकों को दिए गए हैं और उन्हीं मौलिक अधिकार में शिक्षा का अधिकार भी दिया गया है। बच्चे को शिक्षा दिलाना उनके माता-पिता का कर्तव्य है। अगर कोई माता-पिता अपने बच्चों को शिक्षा के अधिकार से वंचित रखते हैं, अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते हैं या फिर छोटी उम्र में उनसे काम करवाते हैं, तो ये सभी गैर कानूनी है। क्या आपने कभी सोचा है इस बारे में कि माता-पिता को इसके लिए सज़ा भी हो सकती है? ये हमारे संविधान में प्रावधान किया गया है कि शिक्षा का अधिकार हर बच्चे का अधिकार है। शिक्षा के अधिकार में छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष तक के बच्चे को शिक्षा प्राप्त करने के लिए नज़दीकी सरकारी स्कूल में भेजना अनिवार्य है। अगर उनके माता-पिता ऐसा नहीं करते हैं तो ये बहुत ही गलत कार्य है और इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। माता-पिता को सरकारी स्कूल में अपने बच्चे को भेजना है और सरकारी स्कूल में किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लिया जाता, कोई फीस नहीं ली जाती है। इसलिए प्यारे बच्चों, शिक्षा के अधिकार को जानने के बाद अगर आपके आसपास कोई ऐसा बच्चा है जिसके माता-पिता उसको काम पर भेजते हैं छोटी उम्र में, जो कि छः वर्ष से चौदह वर्ष के बीच में है और पढ़ने के लिए स्कूल में नहीं भेजते हैं, तो आप उस बच्चे को स्कूल में दाखिला करवाने के लिए किसी की मदद ले सकते हैं, किसी से बातचीत कर सकते हैं। क्योंकि माता-पिता को ये बिल्कुल भी अधिकार नहीं है कि अपने बच्चे से छोटी उम्र में काम करवाएँ और उसके शिक्षा के अधिकार को उससे छीन लें। और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो अपने माता-पिता के साथ नहीं रहते हैं, फुटपाथ पर काम करते हैं या किसी भी जगह पर काम करते हैं। हम उनको अक्सर देखते हैं और छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष के बीच में उनकी उम्र है, तो उनको भी स्कूल में भेजा जा सकता है, क्योंकि शिक्षा का अधिकार हर बच्चे का अधिकार है, कोई उससे उसको छीन नहीं सकता है।
प्यारे बच्चों, शिक्षा का हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण स्थान है। शिक्षित व्यक्ति अपने राष्ट्र का निर्माण कर सकता है, अपने देश को प्रगति के पथ पर आगे बढ़ा सकता है और अपना जीवन भी संवार सकता है। और बच्चे हमारे देश का भविष्य हैं। हमारे देश का भविष्य तभी उज्जवल हो पाएगा जब हर बच्चा शिक्षा तक पहुंच पाएगा। कोई भी बच्चा हो, अगर उसको शिक्षा नहीं मिलती है तो हमारे देश का भविष्य उज्जवल नहीं हो सकता है। इसीलिए छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष तक के बीच के आयु के बच्चों को शिक्षा का अधिकार दिया गया है। नज़दीकी सरकारी स्कूल में या किसी भी स्कूल में उनको पढ़ने का अधिकार दिया गया है। इसी विषय से संबंधित आज की हमारी हैप्पीनेस कहानी है। आशा करती हूँ शिक्षा के अधिकार के बारे में आपको जानकारी मिली होगी, जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आइए अपनी कहानी को पढ़ते हैं, शिक्षा क्यों। हमारी कहानी भानु नाम के लड़के के बारे में है। भानु रोज स्कूल जाता है और रास्ते में एक बच्ची को भीख मांगते हुए देखता है। आइए देखते हैं आगे क्या होता है। कहानी को पढ़ते हैं और जानते हैं। भानु रोज रिक्शे से स्कूल जाते हुए रेड लाइट पर एक बच्ची को भीख मांगते देखता था। वह लड़की रोज भानु को देखती। भानु सोचता, वह लड़की ऐसा क्यों करती है? एक दिन उसने उससे पूछा कि वह उसे क्यों देखती है। उस लड़की ने उसे बताया कि उसे भानु को स्कूल जाते हुए देखना बहुत अच्छा लगता है। भानु ने उससे उसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम आरती बताया। भानु ने जब उससे पूछा कि तुम भीख क्यों मांगती हो, तो वह लड़की रोते हुए भाग गई। आज परीक्षा का अंतिम दिन था। भानु ने अपने शिक्षक राजेश सर से सहयोग लेने की सोची। उसने राजेश सर को रेड लाइट पर भीख मांगने वाली लड़की के बारे में बताया। राजेश सर ने उससे पूछा, तुम क्या चाहते हो? वह बोला, सर मैं चाहता हूँ वह खुश रहे, उसे भीख न मांगनी पड़े। अब भानु आरती को भीख मांगते हुए देखकर काफ़ी परेशान हो जाता है और राजेश सर से सहायता लेता है, उनसे सवाल पूछता है। राजेश सर ने उससे कहा, तुम क्यों पढ़ते हो? भानु बोला, सर पढ़ने से समझ आती है। राजेश सर ने फिर पूछा, समझ आने से क्या होता है? भानु बोला, जब कोई बात समझ आ जाती है तो समस्या नहीं रहती। समस्या न रहने से क्या होता है? राजेश सर ने मंद मंद मुस्कुराते हुए पूछा, सर समस्या न रहने से खुशी होती है। भानु ने कुछ सोचते हुए बताया। राजेश सर ने फिर प्रश्न किया, क्या तुम नहीं चाहोगे कि आरती भी चीज़ों को समझ पाए, उसके पास भी कोई समस्या नहीं रहे, वह भी खुश हो पाए? जैसा तुम्हें शिक्षा पाने का अधिकार है वैसा ही अधिकार आरती को भी है। ये बात राजेश सर ने भानु को बताई कि शिक्षा का अधिकार आरती को भी है, आरती को भी शिक्षा प्राप्त करने का पूरा अधिकार है, जिस प्रकार से तुम्हें अधिकार है। भानु ने राजेश सर से कहा, अगले महीने से विद्यालयों में एडमिशन शुरू हो जाएंगे, तब मैं आरती को स्कूल लेकर आऊँगा। और भानु समझ गया था कि राजेश सर क्या कहना चाहते हैं।
भानु को अब बात समझ में आ गई थी कि आरती को भी शिक्षा का पूरा अधिकार है। आरती भी किसी भी स्कूल में जाके एडमिशन ले सकती है और अपनी पढ़ाई जारी रख सकती है। इसीलिए उसने कहा कि एडमिशन शुरू होने वाले हैं और तब मैं आरती को स्कूल लेकर आऊँगा एडमिशन के लिए। प्यारे बच्चों, ये थी आज की हमारी कहानी भानु के बारे में, आरती के बारे में। प्यारे बच्चों, क्या इससे पहले आप जानते थे कि हर बच्चे को शिक्षा का अधिकार है? छः वर्ष से लेके चौदह वर्ष तक के बीच के बच्चे को शिक्षा का अधिकार हमारे भारतीय संविधान में दिया गया है। क्या आप इसके बारे में जानते थे? तो हमें बताइए। अगर नहीं जानते थे तो भी आप हमें बताइए। क्या आपने अपने आस पड़ोस में किसी ऐसे बच्चे को देखा है जो पढ़ने के लिए नहीं जाता है, जो स्कूल नहीं जाता है? और जब आप स्कूल जाते हैं तो हो सकता है वो भी आरती की तरह आपको देखता हो और उसके मन में भी काफ़ी बार ये बात आती होगी कि काश मैं भी स्कूल जाता हूँ। अगर किसी ऐसे बच्चे को आप जानते हैं या फिर आपने ऐसे बच्चे को देखा है तो हमारे साथ ज़रूर साझा कीजिए। साथ में आपसे कुछ और सवाल हैं। भानु विद्यालय जाते हुए क्या देखता था? आरती भानु को देखकर कैसा महसूस करती थी? यदि आप भानु की जगह होते तो आप क्या करते? क्या आपके आसपास के सभी बच्चे स्कूल जाते हैं? यदि नहीं तो इसका क्या कारण हो सकता है? क्या किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जो स्कूल नहीं जा पाता है? तो आप उसके बारे में हमें बताइए। प्यारे बच्चों, शिक्षा प्राप्त करने से हमारी सोचने समझने की शक्ति विकसित होती है। किसी भी समस्या को हम बड़ी आसानी से समझ लेते हैं और अपनी बुद्धि से उसको हल करने का प्रयास करते हैं। अगर हम शिक्षित होते हैं तो हमें नई नई जानकारी प्राप्त होती है, देश विदेश की जानकारी प्राप्त होती है। प्यारे बच्चों, किताबों के माध्यम से, शिक्षा के माध्यम से हमें अपने भारत के इतिहास के बारे में पता चलता है, अपने देश के बारे में पता चलता है, नए नए वैज्ञानिक किस किस तरह की खोजें कर रहे हैं, देश दुनिया में क्या हो रहा है। बहुत सारी ऐसी जानकारी है जो हमें शिक्षा प्राप्त करने से और किताबों के माध्यम से प्राप्त होती है। अगर हम शिक्षा प्राप्त नहीं करते हैं तो वो जानकारी हम तक नहीं पहुंचती है और जब नई नई जानकारी हमें मिलती है तो हमारी समझ विकसित होती है, हम अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से कामों को समझने लगते हैं, उनको करने लगते हैं और जब सारी समस्याएं हमारी हल हो जाती है तो हम खुश रहते हैं और खुश रहना हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य है, क्योंकि जब हम खुश रहते हैं तो सभी काम और अच्छे तरीके से हम कर पाते हैं। तनाव में या परेशानी में हम किसी भी काम को अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं। इसीलिए शिक्षा का अधिकार सबसे महत्वपूर्ण है और हमें अपने अधिकारों की जानकारी होनी चाहिए। अगर हमें अपने अधिकारों की जानकारी नहीं होगी, उनकी समझ नहीं होगी तो उनका उपयोग भी हम नहीं कर सकते हैं। इसीलिए जब भानु को पता चला कि हर बच्चे को शिक्षा का अधिकार है तो वो बड़ा खुश हो जाता है और उसको बात समझ में आ जाती है कि आरती भी पढ़ सकती है। आज की इस कहानी में बस इतना ही। आशा करती हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी। आइए सुनते हैं दक्ष क्या कहना चाहते हैं।
इसका नाम है एक जूता।
तो मैं और मेरी मम्मी हम दोनों मार्केट गए थे। तो उधर मेरे को एक खिलौना पसंद आया। तो मैंने मम्मी को कहा, मम्मी, मेरे को ये वाला एक खिलौना दिला दो। तो मम्मी वो खिलौना दिलाने ही जा रही थी, पर उधर एक बच्चा आया। तो उसने बोला, भैया, मेरे को भी ऐसा एक सेम खिलौना दिला दो। तो मम्मी ने उसको वो खिलौना दिला दिया। तो मेरे को बहुत खुशी हुई जब मम्मी ने उसको एक खिलौना दिलाया। आप भी दीजिए फ्रेंड्स, हर जब भी आपके सामने एक छोटा सा बच्चा आए और वो आपके जैसे खिलौना मांगे। Thank you.
Thank you दक्ष, अपने विचार हमारे साथ साझा करने के लिए। आज की इस कहानी में बस इतना ही। पूछे गए सवालों के जवाब जरूर दीजिएगा और हाँ, कहानी को अपने परिवार के सदस्यों के साथ जरूर साझा कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर पढ़ते रहिए, क्योंकि शिक्षा का अधिकार आपको मिला है और आप बहुत ही भाग्यशाली हैं। इसका सही तरीके से प्रयोग कीजिए, अपने आप को शिक्षित कीजिए और खुश होकर पढ़ना बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।